नीट के application form में फोटोग्राफ में कमी के कारण NTA द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है, जिस नोटिस में ये कहा गया है कि जिन कैंडिडेट्स के फोटोग्राफ्स में कमी होगी उन कैंडिडेट्स का admit Card नहीं आएगा, यानी कि उनका admit Card होल्ड कर लिया जाएगा। तो ये कैसे जानेंगे कि हमारे फोटोग्राफ में कमी है या हमारा फोटोग्राफ सही है? तो ये जो सिटी की इंफॉर्मेशन दी गई है अभी एग्जाम सिटी की, उसके अंदर ये रिमार्क लिखा हुआ है, जिन कैंडिडेट्स का Photo सही नहीं है उन कैंडिडेट्स के Photo के अंदर एक रिमार्क्स लिखा गया है कि आप Photo दोबारा से अपलोड करें। तो NTA ने इसके रिगार्डिंग नोटिस दिया है और नोटिस में यही लिखा गया है कि ऐसे कैंडिडेट जिनका रिमार्क लिखा हुआ है, जो सिटी इंटीमेशन है, एग्जाम सिटी इंटीमेशन है, उसमें रिमार्क लिखा हुआ है, वो कैंडिडेट दोबारा अपना Photo अपलोड कर सकते हैं 25 अप्रैल 24 से लेकर के 26 अप्रैल 24 रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक अपलोड कर सकते हैं। ये कैसे check करेंगे हम? तो check करने के लिए आपको सिटी इंटीमेशन के टेप पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद application number, date of birth वगैरह डाल करके सिक्योरिटी पिन डाल के सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ सारी डिटेल्स आपने check करनी है, एप्लीकेशन नंबर, कैंडिडेट नेम, ये सब कुछ बिल्कुल सही है। यहाँ Photo लगी होगी आपकी, Photo बिल्कुल अगर सही दिखाई दे रही है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ Photo आपकी ठीक से दिखाई नहीं दे रही है और उस पर रिमार्क लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर उस Photo पे रिमार्क लिखा हुआ आ रहा है कि आप री अपलोड करें, तब आपको ये Photo दोबारा से अपलोड करनी है। ये सिर्फ Photo के लिए ही है, बाकी सिग्नेचर वगैरह में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। Photo आपका सही है, यहाँ पर कोई किसी प्रकार का रिमार्क नहीं लगा है, कोई रिमार्क नहीं लिखा हुआ है, तो आपको इसको चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे कैंडिडेट जिनकी Photo सही नहीं है और यहाँ रिमार्क लिखा हुआ है, वो 25 अप्रैल को लॉगिन करके, यहाँ से लॉगिन करना है, एप्लीकेशन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है, सिक्योरिटी पिन डाल करके लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में उनको ऑप्शन मिलेगा फोटोग्राफ चेंज करने का। तो ये उन कैंडिडेट्स के लिए होगा जिनकी फोटोग्राफ ठीक अपलोड नहीं है, जिनका ठीक से अपलोड है तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी प्रकार की। तो इस प्रकार से आप एक बार अपना जो सिटी का इंफॉर्मेशन है, इंटीमेशन है, वो एक बार डाउनलोड कर लें, एक बार उसमें check कर लें कि आपका सब कुछ सही है, कहीं भी रिमार्क नहीं लिखा हुआ है, कहीं भी फोटोग्राफ चेंज के लिए कहीं लिखा नहीं है, तो बिल्कुल सही है, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो ये जानकारी थी NTA के नोटिस के बारे में। बाकी अपडेट मिलते ही हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।